जय माँ बगलामुखी। 24 घंटे में असर दिखाते हैं lal kitab के ये टोटके, करते ही रातों रात होता है चमत्कार। भक्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो आप हमारे youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आचार्य प्रदीप भारद्वाज अपने youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। भक्तों, मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। माँ बगलामुखी की कृपा सदा सदैव के लिए आप पर बनी रहे, ऐसी मैं माँ बगलामुखी से कामना करता हूँ। भक्तों, lal kitab ke upay कुछ लोगों को देखने में अत्यंत सामान्य और अतार्किक लगते हैं। ऐसा लगता है कुछ लोगों को कि जैसे इन उपायों का कोई तर्क ही नहीं है, किंतु ये बेहद चमत्कारी और अचूक उपाय lal kitab में बताए गए हैं, जिनको यदि आपने अपने जीवन में अपना लिया तो यह आपके जीवन में किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। भक्तों, यदि किसी के कार्य या व्यवसाय में उन्नति नहीं हो पा रही, परिवार में आर्थिक अभाव बना हुआ है, धन की काफ़ी कमी है और कारोबार की स्थिति दिन प्रतिदिन बद से बदतर होते जा रही है, भक्तों, हर समय कोई ना कोई संकट आपको घेरे रहता है तथा आपके घर में निरंतर कोई ना कोई बीमार रहता है या फिर आपके घर में किसी की नज़र लग जाती है। बिना वजह आपको निराशा, थकान, आलस्य का आप अपने जीवन में अनुभव करते हैं, अपने शरीर में अनुभव करते हैं। बार बार आपको आर्थिक नुकसान हो रहा है या आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। घर में निरंतर किसी व्यक्ति का लगातार बीमार होना और मेडिसिन इत्यादि कराने के बाद भी उसको लाभ न मिलना, इसका जो कारण है वह नज़र लगना भी हो सकता है, या कोई आपके घर में तंत्र आदि क्रिया, अभिचार आदि क्रिया या कोई मंत्र प्रयोग या कोई टोटका किसी के द्वारा अगर किया गया है तो उसके कारण भी घर में ये बाधाएं हो सकती हैं। अगर आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज इस एपिसोड के माध्यम से मैं आपको ऐसे चमत्कारी उपाय बताने वाला हूं जिनको आप अपने जीवन में अपनाकर अपनी बंद किस्मत का ताला खोल सकते हैं। भक्तों, आपकी बंद किस्मत का ताला भी खोलेंगे lal kitab के ये उपाय। अगर आपने इनको अपने जीवन में अपना लिया तो आपकी बंद किस्मत का ताला भी खुल जाएगा।
एक बार अपने जीवन में आप इनको ट्राई अवश्य करें। अगर आपके जीवन में ढेर सारी समस्याओं से छुटकारा पाना आप चाहते हैं तो भक्तों आप इन उपायों को अपने जीवन में अवश्य अपनाएं। अगर आपके काम धंधे में बार बार रुकावटें आ रही हैं तो आपको कामों में आ रही रुकावट को दूर करने के लिए क्या उपाय करना चाहिए। यदि आपके कार्य क्षेत्र में, आपके किसी भी कार्य में बार बार रुकावटें आ रही हैं तो आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है, तो आप बुधवार के दिन सप्तधान्य, सतनजा जिसको कहते हैं, सात प्रकार का अनाज बुधवार के दिन आप दान करें। और विशेष रूप से आपको अमावस्या और पूर्णिमा तिथि में आपको जब भी मौका मिले किसी न किसी सफाई कर्मी को आप यह दान अवश्य दें। इससे आपके जीवन में तरक्की का आप अनुभव करेंगे और आपके कार्यक्षेत्र में जो रुकावटें, जो बाधाएं बनी हुई थी, वह पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। कैरियर में सफलता के लिए अगर आप चाहते हैं कि आपके कैरियर में सफलता मिले आपको, और आपके जीवन में आपको कैरियर में सफलता नहीं मिल पा रही, बार बार काफ़ी प्रयास करने के बावजूद भी आपके कार्यक्षेत्र से रुकावटें दूर नहीं हो पा रही, तो आपको अपने तो आपको सोमवार के दिन एक नौमुखी रुद्राक्ष लेकर उसको गंगा जल से स्नान कराकर और गंगा जल में डालकर आप ओम नमः शिवाय या महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जप करें और भगवान शिव का पूजन करने के पश्चात या भगवान शिव का स्पर्श कराने के पश्चात आप इस रुद्राक्ष को अपने गले में धारण करें। आप इसको कंठ में धारण करते ही आपके जीवन से आप असफलता दूर चली जाएगी और कैरियर में आपको सफलता मिलने आरंभ हो जाएगी। भक्तों, अगर आप नौमुखी रुद्राक्ष धारण करते हैं तो एक बात का विशेष ध्यान आपको रखना होगा कि आप जब भी शौचालय में जाएं, जब भी आप दीर्घ शंका के लिए जाएं, तो आप इस रुद्राक्ष को निकालकर घर के मंदिर में आप इसको रखें, या फिर आप जब भी शयन करें, सोने से पूर्व भी आप इसको निकाल कर मंदिर में रख दें और अगले प्रातः भगवान का धूप पूजन करके आप पुनः इस रुद्राक्ष को धारण करें। रुद्राक्ष को आप चांदी में या फिर लाल धागे में भी धारण कर सकते हैं, इससे आपको अवश्य लाभ मिलेगा। अगर आप आर्थिक तंगी से छुटकारा पाना चाहते हैं, आपके जीवन में आर्थिक तंगी और पैसे की कमी आपके जीवन में बनी हुई है, तो आप हमेशा अपने पर्स में एक चांदी का चकोर छोटा सा टुकड़ा आप अपने पर्स में रखें। आप चाहे तो इसको अपने व्यवसायिक क्षेत्र, प्रतिष्ठान, दुकान, फैक्ट्री आदि के धन के स्थान पर भी आप इसको रख सकते हैं। इससे आपको धन लाभ अवश्य होगा। भक्तों, अगर आप अपने जीवन से आर्थिक तंगी पूर्ण रूप से दूर करना चाहते हैं तो आप अपने जीवन का एक नियम बना लें कि आप के घर में जो सर्वप्रथम महिलाएं जो रोटी बनाती हैं उसकी प्रथम रोटी आप किसी गाय को वह रोटी दे। इससे देवी देवताओं की कृपा जीवन में हमेशा आपके घर पर, परिवार पर, आप पर बनी रहेगी। सुख समृद्धि भी इससे घर में आती है, आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा। इसके बाद दूसरा नियम कि जो आपके घर में अंतिम रोटी बने वह आप किसी कुत्ते को खिलाएं। यदि रोटी काले कुत्ते को खिलाई जाए तो यह एक चमत्कारी उपाय आपके लिए साबित होगा। भक्तों, घर में सकारात्मकता के लिए अगर आपके घर में निगेटिव एनर्जी का आभास है, आपके घर में निरंतर कोई ना कोई आपके मन में गलत विचार चलते रहते हैं, एक पॉजिटिव थिंक आपकी नहीं है, क्योंकि जो हम सोचते हैं वही हमारे साथ में घटित होता है। ऐसे लोगों के लिए मैं कहना चाहता हूं कि हम सभी को सकारात्मकता के साथ जीना चाहिए, पॉजिटिव सोचना चाहिए, इससे हमारे जीवन में हमारा पॉजिटिव ही घटित होता है। तो जो लोग अपने घर में या अपने मस्तिष्क में सकारात्मकता लाना चाहते हैं, उनको पीपल, नीम, बरगद और केले के वृक्ष की जड़ में नित्य प्रतिदिन जल चढ़ाना चाहिए। जो लोग आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं, धन की कमी महसूस कर रहे हैं, ऐसे लोगों के लिए उनको चींटियों को आटा, शक्कर या पंजीरी बनाकर वह चींटियों को खिलाएं। इससे तैंतालीस दिनों तक करने से आपको विशेष लाभ आपके जीवन में देखने को मिलेगा। भक्तों, पक्षियों को दाना डालने से, पक्षियों को दाना डालते हैं तो इससे आपके जीवन में आर्थिक लाभ आपको प्राप्त होता है। भक्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन के संकट दूर हो जाएं, आपके समक्ष या आपके जीवन में आपके ऊपर कोई ना कोई संकट निरंतर बना रहता है, तो आप सफ़ेद, काला या दो रंगी कंबल किसी भी शनिवार के दिन आप किसी कोढ़ी को या किसी ज़रूरतमंद को अवश्य दान दें और नित्य प्रतिदिन सुबह शाम कपूर के साथ दो या पांच लौंग जलाकर अपने घर में दिखाएं। इससे आपके घर में सकारात्मकता का वास होगा और पॉजिटिव एनर्जी का प्रभाव आपके जीवन में, आपके घर में हमेशा हमेशा के लिए बना रहेगा। भक्तों, अगर आप तनाव में रहते हैं, चौबीस घंटे डिप्रेशन या चिंता आपको घेरे रहती है, आप चाहते हैं कि ये तनाव, ये चिंता, ये डिप्रेशन आपकी खत्म हो जाए, तो आपको इसके लिए एक तांबे का पात्र लेना है। तांबे का एक लोटा लें, उसमें लाल चंदन डालकर जल भरकर आप इसको अपने सिरहाने रखकर सो जाइए और अगली सुबह प्रातःकाल सुबह सवेरे उठते ही आप इसको किसी पौधे में या घर से बाहर फेंक दें। ऐसा करने से आपको तनाव में राहत मिलेगी तथा नकारात्मकता से बचने के लिए हफ्ते में कम से कम दो बार आप समुद्री नमक पानी में डालकर स्नान करें। भक्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे YouTube channel Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा कमेंट में जय Maa Baglamukhi लिखकर अपनी हाजिरी अवश्य लगाएं। जय Maa Baglamukhi, श्री बगलामुखी सर्वदा सहाय।